नमस्कार आपका स्वागत है हमारे चानल स्टोरी हाउ नियूस पर मैं हूँ आपके साथ मिनाक्षित रिवेदी क्या आपने ऐसी किसी जमीन के बारे में सुना है जो दिखने में चांद जैसी हो यानि कि उस जमीन की बनावट चांद के जैसी हो यह सुनने में जरूर अजीब लग रहा होगा लेकिन वाकई एक ऐसी जगा है और वो है भारत में भारत में मूनलैंड के नाम से इस जमीन को जाना जाता है यानि कि इस जगा की पैचान मूनलैंड के यानि कि चांद की जमीन के रूप में हुई है आपको बता दे कि ये जगहा भारत के जम्मु कश्मीर से 127 किलोमेटर दूर एक गाउ में स्थत है तो चलिए आपको कराते हैं इस रहसिम्हई जगह के दर्शन आधुनिक समय में लोग चांद पर अपना शियाना बनाने के कोशिश में जोटे हैं इसके लिए कुछ लोगोंने बकाइदा चांद पर जमीन भी खरीदी है वैसे अंतरिक्ष में जमीन खरीदना और बेचना गैर कानूनी है इसके लिए सन 1967 में एक कानून बनाया गया था जिसमें चांद और तारे पर जमीन खरीदने और बेचने पर पूरी तरहा से पाबंदी लगा दी गई थी इस समझोते पर भारत समेत 104 देशों ने हस्ताक्षर कर सहमती जताई थी वर्तमान समय में चांद पर आशियाना बसाना बेहत मुश्किल है ऐसे में लोग चांद की जमीन केवल अपने नाम कराते हैं हालंकि चांद पर सेर करने की चाहत रखने वाले लोगों को निराश होने की जरूरत नहीं है क्योंकि भारत में एक ऐसी जगा है जहां आप चांद की सेर कर सकते हैं इस जगा को मून लैंड के नाम से पूरी दुनिया जानती है अगर आप भी घूमने के शौकीन है और चांद की सेर करना चाहते हैं तो आप मून लैंड जा सकते हैं मून लैंड कहां है? ये जगे भारत के कश्मीर में स्थत है और ये ले से महज 127 किलोमेटर की दूरी पर स्थत है इस जगा का नाम लामाईरू गाउं है दुनिया भर के लोग लामाईरू गाउं में घूमने आते हैं खास कर मून लंड के दीदार के लिए जरूर आते हैं हिंदी में से चांद की जमीन कहा जाता है ये गाउं 3510 मीटर की उचाई पारस्थत है क्या है इस जगा की खासियत ऐसे कहा जाता है कि पहले इस जगा पर जील थी जो बाद में सूख गई लामाईरू गाउं में एक मठ भी है जो आकर्शन का केंद्र है जबकि जील की पीली सफेद मिटी बिलकुल चांद की जमीन की तरहा दिखती है पुर्णिमा की रात को जब चांद की रौशनिस पर पड़ती है तो मिटी चांद जैसी चमकने और देखने लगती है कैसे पहुंचें? लामाईरू लेह से 107 किलोमीटर दूर है लेह और करिगल से यहां के लिए रेगुलर बस चलती है जो सुभा 10 और दोपहर 12 बजे लामाईरू के लिए निकलती है ब्यूर रपोर्ट स्टोरी हाउ न्यूस तो है ना ये जगे खास भारत में ऐसी कई खूपसूरत और रहसे से भरी जग हैं तो अगर आप भी ऐसी जगों पर घूमने जाना चाहते हैं या उसका दीदार करना चाहते हैं तो आप देखेगा हमारा अगला एपिसोड जिसमें हम आपको ले चलेंगे एक ऐसे ही रहसे मेठेक आने पर तब तक के लिए आप देखते रहे हमारा चानल स्टोरी हाउ नमस्कार